हेलो बच्चों, very good morning to all of you. मैं विकास फ्रॉम Target, और आज हम करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, है ना। ये Arithmetic progressions का काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको किसी भी रेफरेंस बुक में आसानी से मिल जाएगा। तो चलिए देखते हैं ये क्वेश्चन क्या है हमारे पास। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, if the mth term of an AP, mth term of an AP is 1 by n and its nth term is 1 by m। यहाँ पर आपको प्रूफ करना है कि mnth term इसका क्या होगा, 1 होगा। ठीक है, तो देखिए कैसे स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम लोग यहाँ लेट कर लेते हैं कि let the first term, let the first term of an AP, AP के फर्स्ट टर्म को मैंने लेट कर लिया ए, ठीक है, एंड इट्स कॉमन डिफरेंस को हम लोग लेट कर लेते हैं डी। ये आपने समझा, first term of an AP को हमने क्या लेट किया ए, कॉमन डिफरेंस को क्या लेट किया डी। अब क्वेश्चन देखिए आपको क्या दिया हुआ है, टर्म कितना है 1 बाई एन, तो क्या लिख सकते हैं हम लोग बोलिए, यानी A M equal to one by N, ये मैंने लिखा। ए एम का फॉर्मूला अप्लाई करिए, देखिए A plus M minus one D equal to one by N, ये आपने पढ़ा है, क्योंकि हम लोग क्या जानते हैं ए एन इक्वल टू क्या पढ़ा हमने, A plus N minus one D, N के प्लेस में यहाँ पर क्या है एम, तो यहाँ क्या होगा A plus M minus one D equal to one by N. इसे मैंने लेट कर लिया इक्वेशन नंबर 1। फिर क्या बोला गया आपको, एंड इट्स एनथ टर्म, है ना, एनथ टर्म मतलब ए एन, वो कितना है आपके पास 1 बाई एम, ठीक है। यहाँ भी हम लोग फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, ए एन का फॉर्मूला क्या पढ़ा आपने, ए प्लस बताइए N minus one D equal to one by M, और ये हो गया इक्वेशन नंबर 2। अब देखिए दोनों इक्वेशन को अगर हम लोग एलिमिनेशन मेथड से अगर सॉल्व कर ले तो ए और ए कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, आपने पढ़ा है ना एलिमिनेशन मेथड। तो देखिए फ्रॉम, या फिर आप इसमें लिख लीजिए subtracting equation 2 from 1, है ना, क्या लिख लेंगे, subtracting equation 2 from equation 1। तो यहाँ मैंने लिख लिया सब्ट्रैक्टिंग इक्वेशन 2 फ्रॉम बताइए इक्वेशन 1। तो इक्वेशन 2 को इक्वेशन 1 से सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर हम लोग कर लेते हैं थोड़ा सा, देखिए इक्वेशन 1 क्या आपके पास यहाँ पर A plus M minus one D equal to one by N. फिर क्या है हमारे पास A plus N minus one D equal to one by M, ठीक है। क्या करेंगे, साइन चेंज कर लेंगे ना, तो यहाँ मैंने साइन चेंज कर लिया, ए एंड ए कैंसिल, क्या बचा आपके पास एम माइनस वन, ठीक है, डी, देखिए M minus one D minus, और यहाँ क्या आपके पास एन माइनस वन डी। ये आपने समझा क्या किया, एम माइनस वन डी मैंने यहाँ लिख लिया, एन माइनस डी मैंने यहाँ लिख लिया, बीच में क्या है माइनस। यहाँ क्या आपके पास देखिए one by N minus one by M. अब यहाँ से आप डी कॉमन ले सकते हैं, ध्यान से देखिए यहाँ पर क्या है डी कॉमन जा सकता है ना, तो यहाँ हमने डी कॉमन ले लिया, क्या बचेगा हमारे पास एम माइनस वन, यहाँ क्या बचेगा माइनस एन और माइनस माइनस प्लस वन, यहाँ ध्यान दीजिएगा माइनस माइनस प्लस वन। यहाँ एलसीएम ले लीजिए, क्या हो जाएगा एलसीएम एम एन, एलसीएम क्या हो जाएगा एम एन, यहाँ क्या हो जाएगा बताइए एम माइनस एन। यहाँ देखिए minus one plus one cancel, क्या बचा डी एम माइनस एन, यहाँ भी आपके पास एम माइनस एन है ना, और बाई में क्या है एम एन, ठीक है, M minus N, M minus N यहाँ भी कैंसिल हो जाएगा, तो डी क्या बचेगा 1 बाई एम एन। तो ये आपको मिल गया कि डी कितना हो गया हमारा 1 बाई एम, एम एन। अगर हम डी का वैल्यू इक्वेशन 1 में या 2 में आप कहीं भी पुट कर लीजिए, तो डी का वैल्यू अगर इक्वेशन 1 में सब्स्टिट्यूट कर लेते हैं तो हम लोग आराम से ए निकाल सकते हैं। ए और डी अगर आपको मिल जाएगा तो आप इस फॉर्मूले में आ जाइएगा, ठीक है। तो अब देखिए क्या कर लेंगे यहाँ पर, बताइए, putting the value of, putting the value of D कहाँ पर, इन इक्वेशन 1 में बैठा लेते हैं हम लोग, है ना, इन इक्वेशन 1। तो इक्वेशन 1 क्या था हमारे पास, देखिए उसमें हम लोग पुट कर लेते हैं इसको। इक्वेशन 1 क्या हमारे पास, देखिए ए, तो यहाँ पर लिखा मैंने ए प्लस एम माइनस वन, तो यहाँ हो गया एम माइनस वन, और डी के प्लेस में हम लोग क्या लिखेंगे बताइए, 1 by M N equal to कितना है हमारे पास 1 बाई एन। ये आपने समझा, ठीक है। सबसे पहले हमने क्या किया, दो इक्वेशन बनाया, एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करके हमने डी निकाल लिया, डी को पुट करके हम लोग ए निकाल लेंगे। तो देखिए ए प्लस, अब इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे ना, तो क्या हो जाएगा एम बाई एम एन, यहाँ क्या हो जाएगा 1 by M N equal to 1 by N. यहाँ ध्यान दीजिएगा आप, एम और एम कैंसिल, उसके बाद जो भी बचता है आप उसको राइट हैंड साइड ले जाइए। देखिए 1 बाई एन, यहाँ क्या है हमारे पास, यहाँ क्या है देखिए ध्यान से, ये तो कैंसिल हो गया ना एम, क्या बचा 1 बाई एन। तो यहाँ भी हम लोग इसको अगर इस तरफ ले आएंगे तो 1 बाई एन माइनस में आ जाएगा, प्लस में है तो माइनस में, और ये माइनस में है तो क्या हो जाएगा 1 बाई एम एन। देखिए 1 by N, 1 by N cancel, A क्या हो गया हमारे पास 1 बाई एम एन, यानी हमने ए भी फाइंड आउट कर लिया और हमने डी भी निकाल लिया। अब हमें क्या निकालना है, एम एन एथ टर्म, ठीक है। तो हम लोग उसमें आ जाते हैं, हमें क्या निकालना है बताइए, ए एम एन, ठीक है। हमें क्या निकालना है, एम एन एथ टर्म, तो ए एम एन, जहाँ पर अभी तक हम लोग क्या लिख रहे थे, ए एम ए एन, तो इस तरह से हमने क्या लिख लिया ए एम एन, बस एम और एन के प्लेस में क्या लिख लिया एम एन। अब इसमें अगर हम लोग फॉर्मूला अप्लाई करें तो क्या हो जाएगा बताइए, ए प्लस यहाँ पर एम एन है ना, तो क्या हो जाएगा यहाँ भी बताइए, M N minus one and D. अब देखिए ए के प्लेस में हम लोग क्या लिख सकते हैं, 1 बाई एम एन, यहाँ पर क्या है आपके पास एम एन माइनस वन, और यहाँ डी कितना है 1 बाई एम एन, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, देखिए 1 बाई एम एन, अगर इसको मल्टीप्लाई कर ले हम तो क्या हो जाएगा एम एन बाई बताइए एम एन, और यहाँ हो जाएगा 1 बाई एम एन। देखिए 1 by M N, 1 by M N cancel, और अगर एम एन को एम एन से कैंसिल करें क्या आएगा, 1 आएगा ना, तो हमने एम एन को एम एन से कैंसिल कर दिया, क्या आ गया 1, तो हो गया ना। तो 1 एम एन एथ टर्म आपको क्या चाहिए था 1, देखिए क्या पूछा गया था कि शो करना था कि M N th term is 1, तो यहाँ आंसर नहीं, आप क्या लिख लीजिए प्रूफ्ड, क्योंकि हमने क्या किया प्रूफ किया ना, तो यहाँ हम लोग लिख सकते हैं प्रूफ।
तो आई होप ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। एक बार फिर से देखिए हमने क्या किया। फर्स्ट टर्म को हमने ए लेट किया है, कॉमन डिफरेंस को डी। आपसे बोला गया था इसका एम एथ एम एथ टर्म, देखिए A M N equal to one by N, यहाँ से इक्वेशन बनाया हमने। एन एथ टर्म क्या बोला गया था, 1 बाई एम, ठीक है, तो यहाँ से इक्वेशन बनाया। दोनों इक्वेशन को एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व किया हमने, तो हमें क्या मिल गया, डी। डी को मैंने पुट कर लिया तो क्या मिल गया, ए। और उसके बाद ए और डी अगर आपको मिल जाता है तो आप ए एम एन का फॉर्मूला अप्लाई कर लीजिए, A plus M N minus one D, value put करिए, आराम से सॉल्व हो जाएगा। तो आई होप ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा।